किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। ये वीडियो बहुत छोटी सी होगी, सिर्फ आपको ये दिखाने के लिए कि जो 2 मार्च को मैंने अमरूद में कटिंग की थी, गहरी कटिंग की थी, उसके बाद 21 मार्च को मैंने दिखाया था कि उसकी थिनिंग करनी है और थिनिंग का क्या प्रभाव हुआ ये बताऊंगा। और एक भाई ने मुझे लिखा है कि त्यागी जी आपने इतनी कटिंग कर दी कि अब 10 साल तक भी इन पे फल नहीं आएंगे। मैं ये भी दिखा रहा हूँ कि कैसे इन पर फल आ रहे हैं, यानी कलियां शुरू हो चुकी हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया था कि मुझे इस पर बरसात के फसल नहीं लेनी है, उन कलियों को मैं हटा दूंगा और इनको बड़ा करूंगा और उसके बाद 15 जून के आसपास एक कटिंग करूंगा और मैं आपको इन पर सर्दियों के अमरूद दिखाऊंगा और हर एक महीने बाद आपको एक छोटी सी वीडियो भी दिखाऊंगा। किसान साथियों, ये इलाहाबादी सफ़ेदे का पेड़ है जिसकी मैंने 21 मार्च को ये दिखाया था कि मैंने थिनिंग की थी और अभी भी देखिए कुछ और कलियां आ गई हैं इसमें, ये कल्ले निकल गए हैं जिन्हें मैं हटा देता हूं। आपको इसमें मिनिमम कल्ले रखने हैं। देखिए जैसे ये वाला कल्ला है, ये भी शाखा चल रही है, ये भी शाखा चल रही है, ये फालतू हो गया, इसको हम हटा देंगे ताकि इसमें कोई भी एक दूसरे को क्रॉस न करे। जैसे ये देखिए, ये कल्ला है बहुत अच्छा, ये शाखा चल रही है, ये इधर को जाएगा और इसको क्रॉस करेगा तो मैं इसको भी हटा दूंगा। इस प्रकार जितने कम रखेंगे आप उतनी ही शाखाएं अच्छी बनेंगी और मजबूत बनेंगी। ये हुई पहली बात। अब आइए मैं दूसरी बात दिखाता हूं। आप देखिए कि इस पर ये देखिए नई कली आई हुई है, ये देखिए ये पहला, दूसरा, तीसरा जोड़ा है, इस पर आ गई हैं और चौथे पर भी आएंगी। इस पर देखिए, ये देखिए इस पर आ गई। लेकिन इसका अर्थ नहीं ये नहीं है कि सभी वैरायटी पर ये आएंगी या सभी शाखाओं पर आएंगी, क्योंकि ये जो गहरी कटिंग है ये कुछ वैरायटी हैं जिन पर गहरी कटिंग के बाद जो कलियां निकलती हैं उस पर निर्भर करता है कि वो वैरायटी कौन सी है और आपका खाद पानी का प्रबंधन कैसा है। ये देखिए इस पर भी ये कली आई है, यहाँ पर एक ही कली आई है, ये देखिए इस पर ये, ये। लेकिन मेरा उद्देश्य इस पर बरसात के अमरूद लेने का नहीं है। और ये देखिए कितनी अच्छी इसकी बढ़वार है। ध्यान ये रखना है कि जो ये अगर कहीं पर 2-3 है, ये देखिए यहाँ पर है, तो इनको आपको हटाना है। क्योंकि हम पौधे का पुनरुत्थान कर रहे हैं, rejuvinate कर रहे हैं। मैंने इतनी मोटी-मोटी ये काटी हैं और देखिए कितना सुंदर पौधा है। हाँ, इस पर आप कोई भी इंसेक्टिसाइड हो सके तो जो निरंजन जेल आता है 5 एम एल पर लीटर प्रत्येक अमावस्या और पूर्णिमा को अवश्य करें और ये एक फंगिसाइड का भी काम करेगा। और इसमें एन पी के 19-19 भी 3 दिन बाद अवश्य दें और उसकी ड्रिंचिंग भी करें।
चूंकि पौधा हाइबरनेशन से बाहर आता है तो इसमें अगर आप सागारिका और ह्यूमेत्सु की ड्रिंचिंग भी करेंगे दो दो एम एल पर लीटर लेकर तो बहुत ही अच्छा होगा। आइए मैं आपको दिखाता हूं अपना ललित का। ये है मेरा ललित का पेड़ और ललित भी हाई डेंसिटी की वैरायटी है और इस पर कभी भी कटिंग करो आपको इसमें फल अवश्य मिलेंगे। इसकी मैंने 2 मार्च को करी थी और उस पौधे की मैंने नवंबर में कटिंग कर दी थी और दिसंबर जनवरी में एक भी कल्ला नहीं आया था, लेकिन फरवरी आते ही इस पर कल्ले आने शुरू हो गए। अब देखिए इस पर भी कितनी अच्छी फुटान है। मैंने इसकी थिनिंग भी कर दी और आप देखेंगे कई जगह पर इसमें, ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए नए नई वो आई हुई है। जहाँ भी जहाँ भी कहीं तीसरा पत्ता है वहाँ पर आप देखिए इसमें लगभग प्रत्येक में, ये देखिए, ये ये यहाँ पर देखिए, लगभग प्रत्येक में आपको इसमें नए फल नजर आएंगे। लेकिन आपको क्या करना है कि इनकी वानस्पतिक वृद्धि करनी है और बहुत तेज़ी से इनको बढ़ाना है, इसलिए अच्छे कल्लों का चयन कीजिए और इसमें नाइट्रोजन की मात्रा भरपूर दीजिए। हर पंद्रह दिन में जैसे निरंजन जेल है और उन्नीस उन्नीस है उसका छिड़काव करते रहिए और महीने में एक बार इसमें ग्रोथ प्रमोटर भी अवश्य दे दें, यानी सागारिका और ह्यूमेत्सु का ड्रिंचिंग अवश्य कर दें। जब ये बड़े होते रहेंगे, मैं इसको हर माह दिखाऊंगा। देखिए कितनी अच्छी है। यहाँ पर ये तीसरा पत्ता एक दो तीन, देखिए ये देखिए ये ये है इसकी, जिन्हें मैं कहता हूँ कलियां आ गई तीसरे पर। लगभग सभी पर ऐसा हाल है। ये इतनी अच्छी वैरायटी है ललित की कि जो घर पर लगाना चाहते हैं, किचन गार्डनिंग करना चाहते हैं, वो इस पौधे को अवश्य लगाएं और चार से पाँच साल के बाद एक बार इसकी गहरी कटिंग और कर दें। मैंने तो काफ़ी की थी, लेकिन आप इसे और भी छोटा कर सकते थे और थोड़ी दूर में ही बढ़ा सकते हैं। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा और मेरा प्रयोग कैसा लगा, जो मैं करता हूँ वही दिखाता हूँ, थ्योरेटिकल बात बिल्कुल नहीं करता है। और मैं इसमें ये भी दिखाऊंगा जब इस पर फूल खिलेंगे कि कितने फूल आए हैं। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।